नमस्कार and hello everyone, welcome to Dharmis Cake-n-Bake. तो आज हम यहाँ 1.5 केजी का टू टियर केक बनाने वाले हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर 1 केजी का केक बना लिया है, जो मैंने 8 इंच के केक टिन में बेक कर लिया था और जिसके हम 3 सेक्शंस कट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ जो बेस है उसे अच्छे से मॉइस्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ सिंपल वाटर से इसको केक स्पॉन्ज को मॉइस्ट कर लिया है। मॉइस्ट करना, केक स्पॉन्ज को सोक करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हमारा केक सॉफ्ट बने और केक पर जो क्रैक्स आते हैं वो ना आए। अगर हमारे स्पॉन्ज कम सोक हुआ रहता है तो वो क्रीम में से जो मॉइस्चर है वो ऑब्जॉर्ब करता है, इसकी वजह से हमारे यहाँ केक्स पर क्रैक्स आ जाते हैं। तो ये बात का भी आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। और ये केक का फ्लेवर चॉकलेट मूस फ्लेवर में था, तो मैंने यहाँ चॉकलेट मूस रेडी कर लिया था, जिसमें मैंने Whip Cream में Ganache ऐड कर लिया था और अच्छे से मिक्स कर लिया था। तो हमारा जो स्टैकिंग है वो भी हो गया है। अब हम यहाँ लेयर्स में चॉकलेट चिप्स ऐड करेंगे और साथ में Ganache ऐड करेंगे ताकि केक का एक रिच फ्लेवर आए और हमारा केक टेस्ट में बहुत ही यम्मी लगे। तो इस हिसाब से मैंने सब ऐड कर दिया है। अब हम अच्छे से क्रीम के साथ इस तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पूरी केक की स्टैकिंग कर देंगे। जब भी हम सेकेंड लेयर रखेंगे तो हम सबसे पहले साइड से इसे कवर करेंगे ताकि हमारी केक परफेक्ट स्ट्रेट बने। अगर आप ये छोटी-छोटी Tips का ध्यान रखेंगे तो हमारी केक परफेक्टली क्रम कोट हो जाएगी। आप देख सकते हो कि हमारी केक की क्रम कोटिंग भी हो गई है। मैं इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रखूँगी। इसके बाद हम हमारी फाइनल फिनिशिंग कर लेंगे। फाइनल फिनिशिंग के लिए मैंने इस तरह से मूस क्रीम ही ले ली है, जिससे हम पूरी केक को कवर कर लेंगे और अच्छे से इसकी फिनिशिंग भी कर लेंगे। और साथ ही साथ हम यहाँ जिगजैग स्क्रैपर से साइड में जिगजैग डिज़ाइंस भी बना लेंगे। केक को 5 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तब तक हम सेकेंड टीयर बना लेंगे। और सेकेंड टीयर मैंने 5 इंचेस के केक मोल्ड में बेक कर लिया था और सेम वे से हमने इसकी केक स्टैकिंग और क्रम कोटिंग कर ली थी। अब जैसे हमने फर्स्ट टीयर को फाइनल फिनिशिंग किया है, सेम वे से हम सेकेंड टीयर को भी फाइनल फिनिशिंग कर लेंगे। और ये मेरे हाफ के जी का स्पॉन्ज था, मतलब हमारी टोटल 1.5 के जी केक बन जाएगी। अब हम ये जो सेकेंड टीयर है उसको पैलेट नाइफ की हेल्प से ट्रांसफ़र कर लेंगे फर्स्ट टीयर पर। और मैंने हल्के हाथों से इसे ट्रांसफ़र किया था और जो एक पैलेट नाइफ था वो मैंने थोड़ा सा अटका के रखा था और धीरे-धीरे मैं दूसरा पैलेट नाइफ निकाल रही थी। तो इस तरह से आराम से हमने ट्रांसफ़र कर लिया। अब मैंने यहाँ Ganache ले लिया है जिसके हम ड्रिप्स भी बना लेंगे और जो दो टीयर के बीच में जो गैप है उसे भी हम यहाँ पूरा Ganache से कवर कर लेंगे। और सेम वे से फर्स्ट टीयर पे भी हम इस तरह से ड्रिप्स बना लेंगे। और Ganache में रेशियो क्या रखना है और ट्रफल के लिए रेशियो क्या रखना है, कैसे बनाना है, उसका डिटेल वीडियो हमने आपके साथ Share किया है हमारी channel Dharmis cake and bake पर, और जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ऐड कर दी है और मैंने आई बटन में भी वो वीडियो आपके साथ Share किया है, तो आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो हमारे यहाँ ड्रिप्स भी रेडी हो गए हैं और केक को हम फाइनल डेकोरेट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ वन एम नोज़ल के साथ ये डिज़ाइन कर लिया था और साथ ही मुझे क्लाइंट ने चॉकलेट और गोल्डन थीम बोला था, तो उसी हिसाब से मैंने केक को डेकोरेट कर लिया था और एक रेफरेंस पिक भी उन्होंने भेजा था, तो उसी हिसाब से मैं यहाँ केक का डेकोरेशन कर रही हूँ। डेकोरेशन आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हो। अब वन एम नोज़ल के साथ इस तरह से मैंने स्टार्स भी बना लिए थे और पूरी केक को कवर कर दिया था। और यहाँ मैंने जो चॉकलेट्स मुझे मिली थी, इजीली अवेलेबल हो गई थी, वो चॉकलेट्स के साथ मैंने यहाँ डेकोरेशन कर लिया है। आपको आज की ये केक डिज़ाइन कैसे लगी वो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा और अगली रेसिपी आप क्या देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही आसान सी CakeRecipes और Tips के साथ। तब तक के लिए केक्स बनाइए, सबको खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Bye bye.